कर्तफ्य की प्रेड़ना चाया करता है तुछ पत्र की भी स्वकर्म में कैसी तत परता है सिंधु विहंग तरंग पंख को फड़का कर प्रति छड़ में है निमगन नित भूमी अंड के सेवन में रक्षण में कुमल मले पवन घर घर में सुर्भी बाट आता है शस सीचने घन जीवन धारण कर नित जाता है रवी जग में शोभा सरसाता सोम सुधा बरसाता सब है लगे कर्म में कोई निश्क्रिय द्रेष्टि न आता है उतेश नितांत तुछ त्रण के भी लगु जीवन का उसी पूर्ति में वेह करता है अंत कर्म मैतन का तुम मनुष्य हो अमित बुद्धी बल विलसित जन्म तुम्हारा क्या उतेश रहित है जग में तुमने कभी विचारा बुरा न मानो एक बार सोचो तुम अपने मन में क्या करतव विसमाप्त कर लिया तुमने निश्जी जीवन में जिस पर गिरकर उदर दरी से तुमने जन्म लिया है जिसका खाकर अन्य सुधासम नीर समीर पिया है जिस पर खड़े हुए खेले खर बना बसे सुख पाए जिसका रूप विलोक तुम्हारे द्रिग मन प्राण जुडाए वह सनेह की मूर्ति दयामै माया तुल्ले मही है उसके प्रतिकर तव्य तुम्हारा क्या कुछ शेश नहीं है हाथ पकड़ कर प्रथम जिनों ने चलना तुम्हें सिखाया भाशा सिखा रदै का अदभुत रूप सरूप दिखाया जिनकी कठिन कमाई का फल खा कर खड़े हुए हो दीर्ग देहले बाधाओं में निर्भय खड़े हुए हो जिनके पैदा किये बुने पस्त्रों से देह ढ़के हो आतप वर्षा शीत काल में पीड़त हो ना सके हो क्या उनका उपकार भारतों पर लवलेश नहीं है उनके प्रतिकर्तव्य तुम्हारा क्या कुछ शेश नहीं है क्या उनके फड़े हो